हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का पैरामेडिकल के number one channel study with Ritesh में। तो काफ़ी विद्यार्थियों ने counseling कर लिया होगा, अब इंतज़ार है तो 5 जनवरी का है ना दोस्तों, क्योंकि 5 जनवरी को आप लोगों का सीट अलॉटमेंट रिज़ल्ट जारी किया जाएगा। कैसा दिखता है ये सीट अलॉटमेंट ऑर्डर, है ना, और इसमें कहाँ कैसे पता चलेगा कि कौन सा कोर्स मिला है और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आपको कहाँ बुलाया जाएगा, है ना, ये सब चीज़ें कैसे पता चलेंगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको हर एक चीज़ बताऊंगा, यानी मैं प्रीवियस ईयर का सीट अलॉटमेंट ऑर्डर दिखाऊंगा आपको, यानी आपको ये डाउनलोड कैसे करना है ये भी मैं पूरी प्रक्रिया बताऊंगा आपको, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है स्टूडेंट, आप लोग वीडियो को तो देख लेते हैं लेकिन काफ़ी विद्यार्थी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि यदि आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को हिट कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए बच्चों, 5 जनवरी को आपका first round seat allotment result जब आएगा तो आपको आईडी और पासवर्ड आपके पास होगा, ठीक है। यानी आपको एक आईडी मिला होगा, आईडी क्या है, रोल नंबर होता है आपका, और पासवर्ड जो आप लोगों ने क्रिएट किया होगा रजिस्ट्रेशन करते समय, ठीक है। तो उसी आईडी और पासवर्ड के माध्यम से आप लोगों को लॉगिन करना होगा। लॉगिन करने के बाद जैसे आप लोगों ने चॉइस को फिल किया हुआ था, फिर उसके बाद लॉक किए थे, फिर उसके बाद प्रिंट किए थे, उसी के नीचे आपको downloading result first round seat allotment order का एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। तो वहीं पे क्लिक करके आप लोग उस, अ, पेज को, यानी उस first round seat allotment result को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो अब डाउनलोड कर लेने के बाद वो कैसा दिखेगा, है ना, कैसे पता चलेगा कि आपको कौन सा कोर्स मिला है, कौन सा कॉलेज मिला है, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए आपको कहाँ बुलाया गया है। तो आइए अब मैं आपको दिखा देता हूँ कि वो कुछ किस प्रकार का दिखेगा। तो स्टूडेंट आप लोग देख सकते हैं first round seat allotment result जब आप लोग का आएगा वो कुछ इसी प्रकार का दिखेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं डिक्लेरेशन बाय द कैंडिडेट, यानी यहाँ पे आपका नाम, उसके बाद डीसीसी 2021 होता है, यानी 2020 है ना, पिछले साल का है। इसके बाद रोल नंबर आपका, रजिस्ट्रेशन नंबर है ना, फिर इसके बाद जो है यहाँ पे आपका, आ, डीसीसी है ना, डीसीसी पीएम मेरिट, यानी मेरिट में जो है आपका रैंक कितना आया, कैटेगरी बैकवर्ड कास्ट यानी बीसी से, आ, आप हैं ये दिखाएगा किस कैटेगरी से हैं, उसके बाद डॉटर ऑफ यानी आप किसके पुत्र या पुत्री हैं, ठीक है। और फिर इसके बाद जो है आप लोग नीचे देख सकते हैं कौन सा कॉलेज मिला है, वो कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पे पता चल जाएगा। तो देखिए इन्होंने जो कॉलेज चूज़ किया था वो है, देखिए इनका जो कोर्स था जीएनएम था, और इनको कौन सा कॉलेज इन्होंने चूज़ किया था, तो देख सकते हैं बच्चों कॉलेज का नाम भी लिखा हुआ है A I H E professional institute Jamsaut R K Puram road Mathiyapur Danapur Patna. तो ये बच्चों बेसिकली ये प्राइवेट कॉलेज है, ठीक है। तो पिछले साल बच्चों इनका रैंक उतना अच्छा नहीं था, इसीलिए इन्होंने प्राइवेट कॉलेज को सेलेक्ट किया था, बट फिर भी इन्होंने नहीं किया। इस बार जो है इनका काफ़ी अच्छा रैंक है, इनको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा पी एम सी एच या एन एम सी एच, ठीक है। तो आप लोग भी मेहनत कीजिए, मिल जाएगा, ठीक है। तो बच्चों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे यहाँ से ये पता चल जाएगा कि आपको कौन सा कोर्स मिला है और कौन सा कॉलेज मिला है, ठीक है। अब इसके बाद अब इसके बाद देखिए नीचे आइए, नीचे यानी इधर आपको देखना है, यहाँ पर पता चल जाएगा कि आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कहाँ बुलाया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं स्टूडेंट यहाँ पे रिपोर्टिंग सेंटर, इनका जो रिपोर्टिंग सेंटर है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए वो है N M C H Kankarbagh main road Patna, ठीक है। और रिपोर्टिंग डेट तो यानी इनको देखिए 18 से लेकर 22 तारीख तक के बीच में बुलाया गया था, ठीक है। तो इसी तरह से जो है बच्चों यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि कौन सा कोर्स मिला है, कौन सा कॉलेज मिला है, और आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए कहाँ बुलाया जाएगा, ये चीज़ जो है आपको इस यहाँ पर पता चल जाएगा। यानी जब आप लोग आप लोग अपना सीट अलॉटमेंट ऑर्डर डाउनलोड कीजिएगा ना, तो यहाँ पर देखिएगा इस वाले जगह पे, तो आपको पता चल जाएगा कि कहाँ बुलाया गया है, ठीक है। तो बच्चों मैं तो बताऊंगा ही, first round seat allotment result जो पाँच तारीख को आने वाला है उस पर मैं एक वीडियो भी बनाऊंगा, है ना, ताकि आप लोग को पता चल सके कि कैसे क्या है, ठीक है। तो अभी मैंने आप लोग को इन्फॉर्म कर दिया है कि कैसे क्या होगा, ओके। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।